एक ऐसा फ़ोन चाहते हैं जिसमें एक अच्छा कैमरा हो, एक अच्छा गेमिंग प्रोसेसर हो, एक अच्छा बैटरी बैकअप हो, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कौन सा फ़ोन लिया जाए। क्या Samsung Galaxy M fifteen five G phone ठीक रहेगा या Oppo K12x 5G लिया तो कौन सा फ़ोन लिया जाए, समझ नहीं आ रहा। तो फिर आप सही जगह हैं। मैं इस वीडियो में फुल रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। तो चलिए फिर बिना किसी देरी किए वीडियो की शुरुआत सबसे पहले M15 5G phone से की जाए, जो कि इस फ़ोन के बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक C to C type cable ही देखने को मिलती है। जी हाँ, इस फ़ोन के बॉक्स में हमें चार्जर देखने को नहीं मिलता है। इस फ़ोन के लुक एंड डिज़ाइन की बात करें, जो कि इस फ़ोन की बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ एक फ्लैश लाइट देखने को मिलती है। बैक में पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक फ्रेम, प्लास्टिक ही बैक बॉडी देखने को मिलती है। ओवरऑल काफी डिसेंट सी लुक देखने को मिलती है। इस फोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फोन का वेट 217 ग्राम्स है। साथ ही में इस फोन में हमें 9.3 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। वैसे ये फोन हैवी तो है, लेकिन हैंडी जरूर है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी की इस फोन के डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फोन में सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है विद 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। साथ ही में इस फोन के डिस्प्ले में 395 पीपी डेंसिटी का resolution 84.3%, screen to body ratio 6.5 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है। इस फोन के डिस्प्ले में 800 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है। ओवरऑल सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, बढ़िया डिस्प्ले परफॉर्मेंस तो होगी ही। Indoor and outdoor display brightness भी काफी बढ़िया है। तो चलिए फिर अब इस फोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फोन में MediaTek Dimensity 6100 plus processor देखने को मिलता है विद 6 नैनोमीटर चिपसेट, जो कि हमारी गेमिंग परफॉर्मेंस को काफी इनहेंस कर देता है। साथ ही में इस फोन में एंड्रॉइड 14 वर्जन, सिक्स जीबी तक virtual RAM extend memory, side mounted fingerprint sensor, hybrid SIM slot देखने को मिलता है। बाकी इस फोन में सिंगल स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, यानी कि ऑडियो एंड स्पीकर परफॉर्मेंस तो डिसेंट रहेगी। वैसे लैग इशू तो काफ़ी कम देखने को मिलता है, लेकिन ये फ़ोन थोड़ा हीट हो जाता है वाइल चार्जिंग। तो चलिए फिर अब इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा में 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है विद 2.2 अपर्चर रेट। तीसरा और आखिरी हमें मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है, जो कि 2 मेगापिक्सल का है विद 2.4 अपर्चर रेट। इस फोन का कैमरा 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। इस फोन के सेल्फी कैमरा की बात करें, जो कि इस फोन में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है विद 2.0 अपर्चर रेट। बाकी इस फोन में LED flash, HDR, panorama, pro Food, night, macro, slow motion, hyper lapse mode जैसे कैमरा फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। इस फ़ोन का कैमरा 10x जूम तक सपोर्टेड है। ओवरऑल काफ़ी बढ़िया कैमरा परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। इस फ़ोन का कैमरा डे लाइट के साथ नाइट फोटोग्राफी में भी बेस्ट रहेगा। Indoor and outdoor camera performance भी इस फ़ोन की काफ़ी बढ़िया है। तो चलिए फिर ये तो थे इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स। अब इस फ़ोन के बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में 6000 हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। ये फ़ोन 25 वोट की चार्जिंग सपोर्ट करता है। छः हज़ार एम एच बैटरी है, अच्छा बैटरी बैकअप तो होगा ही। नॉर्मल यूसेज करें तो इस फ़ोन का बैटरी बैकअप आसानी से 16 टू 17 आवर्स तक का रहेगा। फाइनली तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के प्राइसिंग की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहले four G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस थर्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड है। दूसरा six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस फोर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड है। तीसरा और आखिरी eight G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है। हमें तीनों ही वेरिएंट्स पर ऑनलाइन स्टोर्स पर वन थाउजेंड का क्रेडिट कार्ड डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। ये फ़ोन तीन कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। तो चलिए फिर ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन को साइड में रखा जाए और बढ़ा जाए हमारे दूसरे फ़ोन की ओर, जो कि Oppo K twelve X five G phone है। इस फ़ोन के बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन, कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक कवर केस। कवर केस की बिल्ड क्वालिटी तो काफ़ी बढ़िया है। साथ ही में इस फ़ोन के बॉक्स में हमें 45 वोट का super hook charger, C type cable देखने को मिलती है। यानी कि इस फ़ोन के साथ में तो हमें एक कॉम्प्लीट फ़ोन बॉक्स देखने को मिलता है। तो चलिए फिर अब इस फ़ोन के लुक के डिज़ाइन की बात करें, जो कि इस फ़ोन की बैक में डुअल कैमरा सेटअप के साथ एक रिंग फ्लैश लाइट देखने को मिलती है। बैक में matte finish scratchless back body देखने को मिलती है। इस फ़ोन में प्लास्टिक फ्रेम, प्लास्टिक ही बैक बॉडी देखने को मिलती है। ओवरऑल लुक वाइज देखने में ये फ़ोन काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इस फ़ोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन का वेट 186 ग्राम्स है। साथ ही में इस फ़ोन में हमें 7.7 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। ये फ़ोन लाइट वेट होने के साथ साथ हैंडी भी है। तो चलिए अब इस फ़ोन के डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में आईपीएस एलसीडी पैनल देखने को मिलता है विद 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। साथ ही में इस फ़ोन के डिस्प्ले में 264 पीपी डेंसिटी का resolution 85.2 percent, screen to body ratio 6.6 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है। डिस्प्ले ब्राइटनेस की बात करें, जो कि इस फ़ोन में 1000 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है। नो डाउट इस बजट के हिसाब से इस फ़ोन की डिस्प्ले परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है, लेकिन हमें Samsung के फ़ोन में इस फ़ोन से ज़्यादा बेहतर डिस्प्ले देखने को मिलती है। तो चलिए फिर अब इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में MediaTek Dimensity 6300 processor देखने को मिलता है विद 6 नैनोमीटर चिपसेट, यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस तो इस फ़ोन में भी काफ़ी बढ़िया रहेगी। साथ ही में ही इस फ़ोन में एंड्रॉयड 14 वर्जन एट जीबी तक virtual RAM extend memory, side mounted fingerprint sensor, hybrid SIM slot देखने को मिलता है। बाकी इस फ़ोन में IP54 rating के साथ सिंगल स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की बात करें, जो कि इस फ़ोन में डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि 32 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है विद 2.4 अपर्चर रेट। इस फ़ोन का कैमरा 1080p 30 fps तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। सेल्फी कैमरा की बात करें, जो कि इस फ़ोन में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है विद 2.0 अपर्चर रेट। बाकी इस फ़ोन में LED flash, HDR, panorama, night, pano, slow motion, time lapse, dual video mode, tilt shifter जैसे कैमरा फीचर्स देखने को मिलते हैं। इस फ़ोन का कैमरा 10x जूम तक सपोर्टेड है। कैमरा परफॉर्मेंस तो इस फ़ोन में भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है, लेकिन कैमरा परफॉर्मेंस Samsung के फ़ोन की ही बढ़िया रहेगी। बैक कैमरा परफॉर्मेंस तो फिर भी बढ़िया है, लेकिन सेल्फी कैमरा परफॉर्मेंस इस फ़ोन की इतनी बढ़िया नहीं लगी। तो चलिए फिर ये तो थे इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स। अब क्यों ना इस फ़ोन की बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में 5100 mAh बैटरी देखने को मिलती है। ये फ़ोन 45 वोट की चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, यानी कि फ़ोन को फुल चार्ज होने में इतना टाइम नहीं लगेगा। नॉर्मल यूसेज करें तो इस फ़ोन का बैटरी बैकअप आसानी से 14 टू 15 आवर्स तक का रहेगा। फाइनली तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के भी प्राइसिंग की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहले six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस थर्टीन थाउजेंड है। दूसरा eight G B RAM and two fifty six G B internal storage, जिसका प्राइस सिक्सटीन थाउजेंड है। हमें दोनों ही वेरिएंट्स पर ऑनलाइन स्टोर्स पर वन थाउजेंड का क्रेडिट कार्ड डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। ये फ़ोन दो कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। तो चलिए फिर ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। तो फिर अब क्यों ना बात किया जाए कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। सबसे पहले प्राइसिंग की बात करें, जो कि प्राइस में तो काफ़ी डिफरेंस है। हमें Samsung के फ़ोन के साथ तो चार्जर भी एक्स्ट्रा बाय करना पड़ेगा।
देखिए, अगर आपका बजट कम है या कम प्राइस में ज़्यादा रैम, ज़्यादा स्टोरेज चाहते हैं तो डेफिनेटली ओप्पो का फ़ोन ही बेस्ट रहेगा। अब लुक वाइज पर्सनली मुझे ओप्पो के फ़ोन की लुक्स ज़्यादा बढ़िया लगी। Display performance, camera performance, battery backup तीनों ही सैमसंग के फ़ोन का बढ़िया है। लेकिन ओप्पो के फ़ोन में IP54 rating के साथ 45 वोट की सुपर हुक चार्जिंग भी देखने को मिलती है। सैमसंग के फ़ोन में फोर इयर्स का OS upgrade and two years का सिक्योरिटी अपग्रेड भी देखने को मिलता है। तो फिर no doubt feature wise Samsung का फ़ोन ओप्पो के फ़ोन से ज़्यादा बेहतर है, लेकिन कम प्राइस में ओप्पो का फ़ोन भी allrounder best budget friendly phone रहेगा।